तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं अंडे की एकदम अनोखी, एकदम नए स्टाइल की रेसिपी। ये है टकाटक अंडा मसाला, जो खाने में इतना लजीज है, इतना टेस्टी है और इसका स्वाद ना बिल्कुल अलग है। मतलब जो नॉर्मल अंडा करी बनती है या अंडे की सब्ज़ी बनती है, उससे बिल्कुल अलग है। तो इस रेसिपी को आप एंड तक ज़रूर देखें। तो इस रेसिपी के लिए मैंने लोहे का तवा यूज़ किया है और ये थोड़ा सा साइज़ में बड़ा भी है मतलब जो डोसे वाला तवा होता है वो। यहाँ दो बड़े चम्मच मैंने ऑयल गरम करने लगा दिया है। साथ ही साथ मैं यहाँ पे आधी छोटी चम्मच हल्दी ऐड कर रही हूँ और एक चुटकी मैंने नमक ले लिया है दोस्तों और साथ ही साथ आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर भी ले लिया है और इन सबको मैं अच्छे से चला लेती हूँ। ये तवा थोड़ा फ्लैट है, इसलिए घी पूरे में लग जाता है। तो अब हम क्या करेंगे, उबले हुए अंडे हैं, आप अच्छे से हार्ड बॉयल बारह मिनट तक अंडे को पकाएँ, उसके बाद इसको बीच में से हाफ़ कर लें और इस तरीके से उबले हुए अंडों को आप सेक लें। तो ये देखिए, जब इस तरीके से अंडों को आप सेकेंगे तो अंडे का ना फ्लेवर और ज़्यादा आ जाता है। तो ये लीजिए, मैं इसको पलट देती हूँ और हल्की हल्की सी अंडे में अब ब्राउनिंग हो गई है एक तरफ, तो हम पलट के दूसरी तरफ भी पका लेते हैं। तो ये लीजिए, ये हमारे अंडे एकदम से तैयार हो गए, अच्छे से फ्राई हो गया है ये तवे पे, बहुत अच्छा फ्राई होता है। चाहे तो आप इसको ऐसे ही सर्व कर सकते हैं। तो ये लीजिए, हो गए तैयार। अब हम चलते हैं इसका मसाला बनाते हैं। तो उसी तवे के ऊपर ही मैं यहाँ पे दो बड़े चम्मच ऑयल ले लेती हूँ फिर से, और इसमें दो मैं डाल देती हूँ लौंग, और यहाँ पे एक बड़ी गट्ठी प्याज जो मैंने अच्छे से चॉप करी है हाथों से, वो आप इसमें डाल दें। तो बस अब हमें प्याज को अच्छे से चलाना है। पहले ये ट्रांसलूसेंट होगी, मतलब अच्छे से ट्रांसपेरेंट हो जाएगी, और उसके बाद ये धीरे धीरे ब्राउन होना शुरू हो जाएगी। तो हमें इतना इसको पकाना है। गैस की आंच आप मीडियम फ्लेम पे रखें और इसको देखिए अच्छे से हो गया, ये ब्राउनिंग आ गई है हल्की हल्की, लेकिन बहुत ज़्यादा जलने नहीं चाहिए, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। तो ये देखिए अच्छी अच्छी सी ब्राउनिंग हो गई है। अब हम क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप लेते हैं। यहाँ पे मैं एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ले रही हूँ, मतलब एक चम्मच अदरक का पेस्ट, एक चम्मच ही लहसुन का पेस्ट। तो अब बस इनको मैं चला लेती हूँ जल्दी से। तो इस रेसिपी का नाम टकाटक इसीलिए पड़ा है क्योंकि ये एकदम टकाटक वाली रेसिपी है। जब आप इसको बनाएंगे ना तो तवे पे टक टक आवाज़ आएगी, इसीलिए इसका नाम टकाटक अंडा मसाला है। तो बस इसको आपको अच्छे से चला लेना है इस तरीके से। तो जब ये अच्छे से भुन जाए, अब मैं यहाँ पे आधा टमाटर डाल रही हूँ। और ये ना देसी टमाटर मुझे मिला, तो इस देसी टमाटर में ना मतलब वो बात नहीं होती है, मतलब बहुत ज़्यादा गाढ़ापन तो नहीं होता है, लेकिन हाँ मुझे जितनी ग्रेवी और मसाला चाहिए ना वही मसाला मुझे मिला है। मतलब खटास भी सही थी इसमें और जैसा मसाला होता है वही चाहिए टकाटक के लिए, इसीलिए मैंने यहाँ पे देसी टमाटर यूज़ किया है।
तो ये लीजिए, मैं यहाँ पे इसको मिला लेती हूँ अच्छे से। अब बाकी बचा जो टमाटर है वो भी डाल दिया था मैंने बाद में। अब हम डालते हैं मसाले, एक चम्मच भर के आप डाल दीजिए धनिया पाउडर और एक चम्मच भर के आप डाल दीजिए यहाँ पे सौंफ का पाउडर। साथ ही साथ एक छोटा चम्मच आप डाल दीजिए यहाँ जीरे का पाउडर। और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर भी। अब साथ ही साथ यहाँ पे हम थोड़ी सी हल्दी ऐड कर लेते हैं, इसमें बहुत अच्छा सा रंग देने के लिए। और यहाँ पे मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है एक छोटा चम्मच। साथ ही साथ मैं यहाँ पे थोड़ा सा गरम मसाला डाल रही हूँ, यानी कि आधी छोटी चम्मच ही मैंने यूज़ किया है, इससे ज़्यादा आप यूज़ नहीं करेंगे। और अब मैं यहाँ पे थोड़ा नमक ऐड कर देती हूँ, या तो आप स्वाद अनुसार ले लीजिए या आधी छोटी चम्मच आप यहाँ पे नमक ऐड कर दें। बस फिर इसको हमें अच्छे से चलाना है दोस्तों इसी तरीके से। ये देखिए बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कर लीजिए। इस मसाले को मिक्स होना बहुत ज़रूरी है, इसको भुनना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। थोड़ा सा मैं पानी डालती रहती हूँ, मतलब दो दो तीन तीन चम्मच करके ना पानी डालिए और इस मसाले को भूनते जाइए। तो ये देखिए मैं ये मसाला भून रही हूँ और भुनते भुनते ये मसाला कुछ इस तरीके से हो गया, मतलब अब धीरे धीरे पानी डालते रहेंगे। मतलब मैंने टोटल पानी एक चौथाई कप डाला है और थोड़ा थोड़ा पानी करके डालते रहेंगे। तो ये देखिए मसाला कितना अच्छे से भुनेगा और इतना टेस्टी फ्लेवर आएगा, इतना अच्छा रंग आ जाएगा इस मसाले का। तो ये लीजिए हमारा मसाला तैयार हो गया। अब मैंने इसको ढक के दो मिनट के लिए छोड़ देती हूँ बिल्कुल लो फ्लेम पे। तो दो मिनट के बाद आप देख रहे हैं साइड साइड से मसाला जो है पक चुका है, ऑयल भी अलग हो चुका है इसमें। अब मैं यहाँ पे इसमें अंडे लगा देती हूँ। जो हमने एग फ्राई करे थे वो आप अंडे यहाँ पे लगा दें इस तरीके से। पहले आप इसको पलट के पकाएं। तो ये दिखने में कितनी खूबसूरत लग रही है, वो खाने में ना इतनी लजीज है, बहुत मज़ा आता है दोस्तों ये सब्ज़ी बना के तो। और बस मैं इसको अब पलट देती हूँ। तो बिल्कुल इसी तरीके से आपको इसे पलट देना है। और ये देखिए कितना ज़बरदस्त लग रहा है, मतलब अंडे को पहले मैरिनेट किया तो उसका फ्लेवर अलग आया और अब आप इस तरीके से मसाला में लगाएंगे ना तो इसका फ्लेवर और दुगना हो जाता है। तो ये लीजिए हमारा अंडा टकाटक मसाला तैयार हो गया है। ऊपर से आप धनिया डालिए और रेसिपी को आप ऐसे ही सर्व करें, मतलब तवे में ही सर्व करेंगे ना तो इसका मज़ा और दुगना तिगुना हो जाएगा। तो रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताइए। Thank you.